समय से पहले बालों का सफ़ेद हो जाना, कमज़ोर होकर झड़ते जाना, पतले हो जाना, दो मुँहे हो जाना, ये एक आम समस्या हो गई है। आप अक्सर मुझसे पूछते हैं कि आप अपने बालों में क्या लगाते हैं, तो वही मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। एक ऐसा तेल जो आपके सफ़ेद बालों को तो काला करेगा ही, साथ ही आपके बालों को इतना न्यूट्रिशन देगा कि बालों की ग्रोथ बढ़ जाएगी, नए-नए बाल उगने लगेंगे और ऑलरेडी जो सफ़ेद बाल हैं वो भी काले होने लगेंगे, क्योंकि इसमें हम तीन ऐसी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं जो पोषण से भरपूर हैं। देखिए, बाज़ार से जो आप केमिकल वाले डाई लेकर आते हैं ना, वो आपकी स्किन को, आपके बालों को, आपकी आँखों को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये जो तेल हम बना रहे हैं इसमें सारी नेचुरल चीज़ें हैं, इनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये भर भर के पोषण देंगी आपके बालों को। इसके लिए आपको लेनी है चाय की पत्ती। जो चाय की पत्ती आप घरों में यूज़ करते हैं वही ले लेनी है, किसी भी ब्रांड की होगी वो चलेगा। चाय की पत्ती जो है वो एक बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट है। ये आपके स्किन के लिए, आपके बालों के लिए कमाल का काम करती है। ये आपके बालों की चमक बढ़ाती है, उन्हें लंबा और घना बनाती है। अगर आपके बाल रूखे सूखे हैं, दो मुँहे हैं, बेजान हो चुके हैं, तो ये आपके बालों में नई जान डालने का काम करेगी। चाय की पत्ती में मौजूद टेनिन आपके बालों को नेचुरली काला करने का काम करेगा। ये मान लीजिए कि ये आपके बालों के लिए बेस्ट हेयर टॉनिक है। इसे लगाने के बाद आपके बालों की ग्रोथ ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। दूसरी चीज़ जो हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वो है कलौंजी, नाइजेला सीड्स जिन्हें हम कहते हैं। देखिए, आपके बाल काले क्यों होते हैं? क्योंकि हमारे बालों में एक पिगमेंट होता है मेलानिन। जब इस पिगमेंट की कमी होने लगती है तो बाल सफ़ेद होने लग जाते हैं। तो कलौंजी में जो लिनोलिक एसिड होता है ना, ये इस मेलानिन पिगमेंट को कम होने से रोकता है। ये आपके बालों को सफ़ेद होने से तो बचाएगा ही, साथ ही हेयर ग्रेइंग को रिवर्स भी करेगा, यानी जो बाल ऑलरेडी सफ़ेद हो चुके हैं उन्हें भी काला करने का काम करेगा। इसके अलावा अगर बालों में डेंड्रफ है, खुजली होती रहती है, किसी भी तरह का इन्फेक्शन है तो उससे ये दूर करेगा। आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाने का काम करेगा ये। ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। इसे लगाने के बाद आपके बालों की क्वालिटी बहुत इम्प्रूव होगी। ये आपके बालों को भरपूर पोषण देगा, नए बालों को उगाने में मदद करेगा। एलोपेशिया है तब भी आप इस तेल को यूज़ कर सकते हैं। कलौंजी में बहुत हाई कॉन्सेंट्रेशन में थाइमोक्विनोन होता है जो हेयर ग्रोथ के लिए संजीवनी का काम करता है। यहाँ पर मैंने क्या किया है, सरसों का तेल लिया है। तो इस तेल में मिलाने से पहले इन दोनों चीज़ों को आपको ड्राई रोस्ट कर लेना है, भून लेना है। मैंने तो देखो तवे पर ही इन्हें भून लिया है और भूनते समय मैंने इसमें कुछ लौंग ऐड कर दी थी।
तो ये देखिए, सारी चीज़ें भुन चुकी हैं। अब आपको क्या करना है, इन्हें थोड़ा ठंडा होने के बाद ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है, पीस लेना है अच्छे से। तो पीसने के बाद ये इस तरह से हमारा पाउडर तैयार हो गया है। इसमें जो हमने लौंग यूज़ की है ना, ये बहुत कमाल की है। इसमें यूजिनॉल होता है जो आपकी बालों की ग्रोथ के लिए एक वरदान है। साथ ही आपके बालों की नेचुरल कंडीशनिंग करता है, बालों के मॉइस्चर को लॉक करके रखता है, यानी इसे लगाने के बाद आपके बाल रूखे सूखे बिल्कुल नहीं होंगे, एक बढ़िया सी शाइन आ जाएगी बालों में। और अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं, झड़ रहे हैं, तो ये रेमेडी आपके लिए बहुत कमाल का काम करने वाली है। ये आपके जो बालों के फॉलिकल्स हैं जो डेड हो गए हैं, उन्हें रिवाइव करने का काम करेगी, यानी आपके जड़ पर काम करेगी। और इससे क्या होगा कि जो बाल धोते समय, कंघी करते समय आपके बाल झड़ते रहते हैं ना, वो बंद हो जाएगा। अब ये जो पाउडर हमें मिला है, इसे अच्छे से चलनी से छान लें ताकि इसमें जो मोटे-मोटे दाने हैं वो निकल जाएं। इस पाउडर को एक कांच की बॉटल में स्टोर करके रख दें। जब भी आपको बालों में तेल लगाना है तो आप इस तरह से सरसों का तेल लें अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग, उसमें एक चम्मच ये पाउडर ऐड कर दें। दो तीन घंटे तक इसे रखा रहने दें ताकि जितने भी औषधीय गुण हैं, जितने भी पोषक तत्व हैं, इस तेल में आ जाएं। उसके बाद जब आप इस तेल को अप्लाई कर रहे हैं, उससे पहले आपको क्या करना है, ऐसे डबल बॉयलर टेक्निक से आप इसको गुनगुना कर लें। तेल को डायरेक्ट हीट ना करें। पैन में पानी ले लें, उसमें इस तेल को रखकर हल्का सा गुनगुना कर लें। तो जब तेल गुनगुना होता है तो ये आपके बालों की जड़ों में ज़्यादा गहराई तक जाता है, आपको इसका पूरा फ़ायदा मिलता है। इस तेल से आपको अपने स्कैल्प की अच्छे से मसाज करनी है। सारे घर की चीज़ों से बना हुआ ये तेल है। जब इससे आप मसाज करेंगे तो ब्लड का सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाएगा और ये आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। केवल तेल अगर लगाएंगे तो आपके बालों को पूरा पोषण नहीं मिलेगा, जो कि इस तेल में भरपूर है। तो इस तेल की अच्छे से मालिश करें, अच्छे से पार्टीशन कर करके पूरे सिर में इसको लगाना है, बालों की लेंथ में लगाना है, पूरे नीचे तक, सिरों तक इस तेल को अच्छे से आपको लगा लेना है। दो तीन घंटे इस तेल को लगा रहने दें ताकि जितने भी औषधीय गुण हैं वो आपके सिर के अंदर अच्छे से पहुंच जाएं, आपकी जड़ों को भरपूर न्यूट्रिशन मिले। इस तेल को लगाने से आपके बालों की लंबाई भी बढ़ेगी, बालों का झड़ना बंद होगा और बाल नेचुरली काले हो जाएंगे। जो डाई लगाने से होता है ना, एकदम गहरे काले नज़र आते हैं, वैसा रंग नहीं आएगा, एकदम नेचुरल कलर आएगा, जैसा कि आप इस वक्त मेरे बालों में देख सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि इस तेल को सिर्फ सफ़ेद बालों में ही लगाना है, इस तेल का प्रयोग हर वो व्यक्ति कर सकता है जो अच्छे बालों की चाहत रखता है। जब इस तेल की मालिश करें तो बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मसाज करना है, क्योंकि बहुत तेज़ी से मालिश करेंगे तो वो भी बाल झड़ने का एक कारण होता है। और जब बालों को सुलझाएं तो हमेशा मोटी कंघी का यूज़ करें ताकि आपके बाल जो उलझ गए हैं वो टूटे नहीं। तो ये तो हो गया बालों को पोषण देने की बात, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं जब तक शरीर में अंदर पोषण नहीं पहुंचेगा तब तक कोई रेमेडी वर्क नहीं करती है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा हाइड्रेटेड रहें, भरपूर पानी पिएं और अपने भोजन में आंवले को ज़रूर शामिल करें। आंवला आपके बालों के लिए एक वरदान की तरह है, तो खूब आंवला खाएं। इन दिनों तो आंवला आ भी रहा है बहुत, तो किसी भी फॉर्म में आपको आंवला खाना है और तनाव नहीं लेना है। स्ट्रेस बाल झड़ने का, बाल सफ़ेद होने का बहुत बड़ा कारण है। अगर आपको तनाव रहता है तो मैंने बहुत सारे योग निद्रा वीडियो शेयर किए हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो इस तेल को आप हफ्ते में दो या तीन बार यूज़ करें, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। मेरा दावा है आप खुद मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपको इससे कितने बढ़िया फ़ायदे मिले हैं। दो तीन घंटे लगे रहने दें इस तेल को, उसके बाद धोने के लिए आप हर्बल शैम्पू यूज़ करें। ये जो स्क्रीन पर इस वक्त वीडियो दिखाई दे रहा है इसमें मैंने एक हर्बल शैम्पू बनाना बताया है, जिसमें कुछ लोगों ने कहा था कि उनके बालों का तेल नहीं निकलता है इसे लगाने से, तो आप इस शैम्पू में थोड़ा सा माइल्ड बेबी शैम्पू ऐड करके इसे यूज़ करें। इसे प्रयोग करें और अपने एक्सपीरियंस हम सभी के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं हूं MadhuChoudhary और आप इस वक्त yog journey पर हैं। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।